ये है हमारा Cherish OS का एक लेटेस्ट अपडेट हमारे एम आई एटॉल के डिवाइस के लिए, जो कि मैं अभी poco के M two Pro के अंदर यूज कर रहा हूँ। यहाँ पे क्या कुछ इंप्रूवमेंट, कस्टमाइजेशन, परफॉर्मेंस देखने को मिलता है और बैटरी ड्रॉप, वो सब कुछ पता चलेगा और क्या आपको इसे यूज करना चाहिए या फिर नेक्स्ट अपडेट का वेट, वो भी पता चलेगा। इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करना और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक करें और इस तरह के वीडियो के लिए चैनल को कर ले सब्सक्राइब। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देखो कि आपको देखने को मिलता है चेरिश वर्जन 4.3, जो कि एक ऑफिशियल अपडेट है। मेंटेनर का नेम देखने को मिलेगा, एंड्रॉयड वर्जन 13 है। यहाँ पे बैटरी, चिपसेट और बाकी अदर डिटेल आपको मिलते हैं। जहाँ पे दिसंबर 5 का सिक्योरिटी पैच दिया गया है और डी एफ सी प्लस का कर्नल यहाँ पे है जो यूज किया गया है और सिलिनेक्स आपको यहाँ पे इन्फोर्सिंग देखने को मिलेगा। बैक की ओर आने के बाद आपको देखने को मिलता है सिस्टम, जहाँ पे जेस्चर्स वगैरह दिए गए हैं, जहाँ पे वही सारे कॉमन ऑप्शन आपको जो देखने को मिलते हैं। यहाँ पे सेटिंग के अंदर आते हैं तो यहाँ पे मिलता है स्पेस अंडर द कीबोर्ड वगैरह, जो कि आप इनेबल कर सकते हो। यहाँ पे जो नेविगेशन बार पिल्स है इसे आप लार्ज कर सकते हो, बाकी एरिया वगैरह कंट्रोल है जो कर पाओगे। बाकी बैक आने के बाद यहाँ पे प्रोफाइल दिया गया है जिसका यूज करते हुए आप परफॉर्मेंस को बूस्ट कर सकते हो, बट विदाउट इसके भी आपको रिजल्ट काफ़ी अच्छा है जो मिल जाता है। मल्टी यूजर्स अकाउंट और अपडेटर वगैरह आपको यहाँ पे मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे चेकआउट कर पाओगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो डिलीट गेस्ट एक्टिविटी और add user from lock screen, और यहाँ पे ऐड गेस्ट का कुछ नया ऑप्शन ऐड किया गया है जो कि हमें पहले देखने को नहीं मिलता था। बाकी बैक की ओर आने के बाद आपको मिलता है account, digital wellbeing, safety, privacy और यहाँ पे लॉक स्क्रीन, जहाँ पे आपको डिवाइस इनक्रिप्टेड देखने को मिलेगा। यहाँ पे स्क्रैम्बल लेआउट वगैरह देखने को मिलता है और क्विक अनलॉक और फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट हमारे काम कर रहे हैं, जिनमें कोई दिक्कत नहीं आता। साउंड के प्रोफाइल में आते हैं तो आपको मी का साउंड इफेक्ट आपको मिल जाता है जो कि काम कर रहा है। पर ऐप का सपोर्ट आपको मिल जाता है जो कि वॉल्यूम का है और बाकी वही सारे कॉमन ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेंगे। जितना मैंने यूज किया उसके हिसाब से मुझे बैटरी सही लगा, लेकिन हाँ स्टैंड बाई थोड़ा सा ज़्यादा ड्रॉप होता है ए ओ डी के वजह से, क्योंकि बार बार ए ओ डी हमारा ऑन होते रहता है विदाउट किसी रीजन के, जिस वजह से बैटरी थोड़ा ड्रॉप होता है, बट बैकअप अच्छा आपको मिलेगा। अनदर यहाँ पे कितना टेम्परेचर है, कितना साइकिल हुआ है, बाकी अदर चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। अनदर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है वॉलपेपर, जहाँ पे इस तरीके से ऑप्शन मिलेगा, तो आप यहाँ पे जो कि 13 का फीचर्स है वो आप यहाँ पे यूज कर पाओगे, जो कि हमारा अच्छे से काम करता है। डिस्प्ले के अंदर आपको अडेप्टिव ब्राइटनेस के अंदर नॉर्मल से ऑप्शन देखने को मिलेंगे। लॉक के अंदर इन ऑप्शन को ऑफ रखना तो बेटर रहेगा, अदरवाइज बार बार हमारा ए ओ डी ऑन होते रहता है और बैटरी फालतू में ड्रेन करते रहता है। बाकी यहाँ पे आपको एडवांस का भी ऑप्शन मिलता है, जो कि आप चाहो तो यहाँ पे यूज कर पाओगे। Time out, pocket deduction, dark mode के अंदर आपको यहाँ पे शेड्यूल का ही ऑप्शन मिल जाता है, साथ साथ नाइट और लाइव डिस्प्ले वगैरह मिल जाता है, जहाँ पे ये सारे ऑप्शन मिलते हैं। और जो पिक्चर का ऑप्शन है ना, ये मुझे रियली में वर्किंग देखने को नहीं मिला, कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिखाता है, तो ये अभी शायद बगी है। उसके बाद वही सारे कॉमन ऑप्शन और डिस्प्ले के ब्राइटनेस को इंप्रूव करने के लिए यहाँ पे आपको मिलता है सी ए बी सी का एक और ऑप्शंस वगैरह। बाकी Cherish OS के कस्टमाइजेशन में करीब करीब मुझे सारे कस्टमाइजेशन पहले जैसे ही लगे हैं।
जहाँ पे आप smart charging, apps lock, unlimited आपको गेमिंग का हायर एफपीएस जो कि 90 जाता है, unlimited photo storage, parcel screenshot वगैरह आपको मिलेगा। नोटिफिकेशन के अंदर battery, kill app, retracker, background, calling से रिलेटेड आपको वाइब्रेट का फीचर्स, पावर बटन पे क्या कुछ एक्स्ट्रा रखना है वो आपको मिल जाता है। लॉक के अंदर आपको एज लाइट वगैरह कंट्रोल करने का ऑप्शन मिल जाता है और रीपर इफेक्ट्स भी आपको मिलेगा। एनिमेशन में वही नॉर्मल से एनिमेशन वगैरह है जो दिए गए हैं। बाकी थीम के अंदर आपको चेरिश का जो अलग अलग लेआउट मिलता है ना वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। बाकी ये सारे ऑप्शन आपको पहले जैसे ही मिलते हैं। बट यहाँ पे ई वाई स्टाइल का एक नया ऑप्शन ऐड किया गया है जो कि रिसेंटली मैंने किसी एक और रोम के अंदर चेक किया था, आई थिंक वो डीप फिश था। तो यहाँ पे जो भी आपको बैकग्राउंड कलर चाहिए ना वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। सभी चीज़ें आपको यहाँ पे नजर आ रही है। तो बस इस तरीके से आपको सिलेक्ट करना है और कुछ कुछ ऐसे ऑप्शन है जिसकी वजह से आपका जो बैकग्राउंड का जो होम स्क्रीन का वॉलपेपर है वो दिखाई देता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो बैकग्राउंड का आपको वॉलपेपर है जो नजर आ रहा होगा। तो इसी तरीके से आपको जो भी कलर अच्छा लगता है, जिस टाइप का स्टाइल अच्छा लगता है वो आप अप्लाई कर सकते हो। तो यूआई का एक नया स्टाइल यहाँ पे ऐड किया गया जो कि मुझे अच्छा लगा है। तो भाई देख लेना कि कौन सा आपको सही दिखाई देता है। उसके बाद वही सारे आपको आइकन पैक, आइकन सेव वगैरह देखने को मिलेंगे जिसमें कोई भी चेंज यहाँ पे जो नहीं किया गया है। अनदर यहाँ पे आपको मिलता है क्विक सेटिंग जहाँ पे ट्रांसपेरेंट कर सकते हो, टाइम एंड डेट का ऑप्शन मिल जाता है और लेवल्स वगैरह का। और स्टेटस बार के अंदर आपको डबल टैप टू स्लीप वगैरह, बैटरी आइकन वगैरह, वोल्टी का आइकन वगैरह, कंबाइंड नेटवर्क वगैरह और यहाँ पे सो नोटिफिकेशन काउंटर वगैरह देखने को मिलेंगे जो कि सारे हमारे कॉमन सेटिंग नज़र आते हैं। अब आते हैं हम अपने होम सेटिंग पे। तो यहाँ पे आपको पिक्सल वाला ही लॉन्चर देखने को मिल जाता है जो कि आपको पता ही है कि ज़्यादा कुछ ये देता नहीं, लेकिन हाँ काफ़ी अच्छा रहता है। वहीं पे गूगल का डायलर मिल जाता है जहाँ पे आपको कॉलिंग मिलता है, लेकिन वही अनाउंसमेंट वाला ही देखने को मिलेगा। और यहाँ पे डिफ़ॉल्ट डिफरेंट कैमरा मिलता है, बट आप जी कैम यहाँ पे डाल के बेनिफिट है जो ले सकते हो। अब बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस की और ऐप्स ओपनिंग रिस्पॉन्स की। तो भाई ऐप्स ओपनिंग रिस्पॉन्स मुझे काफ़ी हद तक है जो यहाँ पे सही लगा है, इसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं आई है, जो कि मेरे पास फोर जी वाला डिवाइस है, आपके पास सिक्स जी है तो वहाँ पे और बेटर है जो हो जाएगा। लेकिन वहीं पे परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट की बात करें तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखो कि इतने ही बाय डिफॉल्ट आपको ऐप्स मिलेंगे। एक क्रोम मैंने अलग से डाला था, बाकी क्रोम को हटा दो जो कि बीटा वाला है, बाकी इतने ऐप्स आपको बाय डिफॉल्ट मिलते हैं। ये है अनटू जो कि काफ़ी हद तक सही है। हंड्रेड पे डालने के बाद हमारा सीपीयू थ्रोटलिंग जो कि नो सीपीयू थ्रोटल दिखाता है, जो कि काफ़ी अच्छा है विदाउट प्रोफाइल का, जैसा कि मैंने आपको कहा था। अनदर गीकबेंच भी काफ़ी परफेक्ट रहता है। और ये है हमारा डिवाइस सर्टिफिकेशन जहाँ पे आप बैंकिंग के ऐप यूज कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी और एल वन का सपोर्ट भी आपको मिलेगा। डिवाइस का आपको स्टोरेज अनलिमिटेड मिलता है जो कि फ़ोटो का है, आप जितना चाहो उतना अपलोड कर पाओगे और प्लस में 90 ए पी एस अनलॉक मिलेगा, तो आपको थोड़ा सा बेटर गेमिंग होगा डिफॉल्ट सेटिंग के कंपैरिजन में, जो कि अच्छा लगा। अनदर यहाँ पे चार्जिंग स्पीड जो कि 31 में 36 जाता है, तो ये भी ओवरऑल सही है, कोई स्लो नहीं है। अब बात करते हैं यहाँ पे बैटरी ड्रॉप का, जो कि यहाँ पे 82 है और मॉर्निंग में देखोगे कि यहाँ पे हमारा 75 आ जाता है, तो करीब करीब 7% का बैटरी ड्रॉप है। जैसा कि मैंने कहा ना कि इसका ए ओ डी बार बार ऑन होते रहता है, हल्के से भी टच के ऊपर या फिर नॉर्मली बाकी अदर चीज़ों के ऊपर, जिसकी वजह से बैटरी ड्रॉप स्टैंड बाय में है जो ज़्यादा देखने को आपको मिलता है। लेकिन आप ये ए ओ डी को ऑफ रखोगे तो आपको मुश्किल से 2 से 3% का ही बैटरी ड्रॉप देखने को मिलेगा, तो ये चीज़ आप थोड़ा ध्यान में रखना, क्योंकि मैं यहाँ पे कहूँगा कि स्टैंड बाई सही है, ये ज़्यादा नहीं है, एओडी की वजह से ज़्यादा आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। और जो परफॉर्मेंस यहाँ पे निकल के आता है ना भाई, रियली में मुझे काफ़ी अच्छा लगा है और मैं इसे रिकमेंडेड कर सकता हूँ। चाहे आप एक गेमर्स हो, चाहे आपको ह्यूज कस्टमाइजेशन चाहिए, चाहे आपको स्टेबिलिटी चाहिए, या चाहे आपको नॉर्मल चार्जिंग स्पीड चाहिए, सब कुछ ये जो रोम प्रोवाइड कर देता है। और प्लस में यहाँ पे ब्लूटूथ का इस तरीके से डायलर ओपन होता है जो कि पहले देखने को नहीं मिलता था, और वाईफाई का भी सेम उसी तरीके से काफ़ी टाइम से आप ये चीज़ें देखते हुए आ रहे हो। तो ये टोटल चीज़ें आपको यहाँ पे नज़र आती है Cherish OS 4.3 के ऊपर। और रही बात रिकमेंडेशन, क्या ये रिकमेंडेड कर सकता हूँ, तो जी हाँ, मैं आपको रिकमेंडेड कर सकता हूँ डेली लाइफ यूजेज के लिए। और अगर आप Cherish OS का 4.2 का वर्जन यूज कर रहे हो ना, तो उस पर Dirty Flash भी कर सकते हो, बट रिकमेंडेड रहेगा कि आप क्लीन फ्लैश करो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और इसे इंस्टॉल कैसे करना है वही आप चाहो तो PE Recovery यूज कर लो, या लेटेस्ट वाला आप ऑरेंज फॉक्स यूज कर लेना। ऐसे इंस्टॉल गाइड मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जो कि आप फॉलोअप करके इसे अपने फ़ोन के अंदर डाल सकते हो। और ऑलरेडी आप इसे यूज कर चुके हो तो आपको क्या कुछ यहाँ पे देखने को मिला या क्या कमियाँ फेस हुई वो कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.